नमस्कार साथियों, Darvesh Classes के यूट्यूब चैनल से मैं मुकेश सर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कराऊंगा जो हमारे मैट्रिक्स के क्वेश्चन और रहते हैं, वन लाइनर या वन मार्क के जितने भी क्वेश्चन हैं कम से कम वो तो हम कर लें, जो कि क्योंकि हर एक स्टेट बोर्ड पूछता ही है, चाहे वो सीबीएसई हो चाहे स्टेट बोर्ड हो, सारे के सारे पूछते हैं। तो चलिए हम करते हैं उस तरह के क्वेश्चन आगे और स्टार्ट करते हैं। देखिए अब हमारे पास जो क्वेश्चन है, ठीक है, देखिए इसने क्या कहा कि आपको क्वेश्चन स्क्रीन पे भी नज़र आ जाएगा दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है, मैं वहाँ पे भी लगा दूंगा आपको। देखिए यहाँ पे आपको इसने क्या कहा कि एक मैट्रिक्स दे रखी है, दो मैट्रिक्स का सम दे रखा है। इसने कहा if X and Y are two matrix is then, ये आपको दे रखा है इसने थ्री माइनस फाइव और टू वन, ठीक है, और दूसरा दे रखा है इसने एक और मैट्रिक्स दी है एक्स माइनस वाई, वो दी है आपको minus seven minus one eight and nine, ठीक है, ये मैट्रिक्स दिया। इसने पूछा है find the value of X, कहता है एक्स की वैल्यू बताइए। देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, अभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दो ही तरह के क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हर बार पूछे जाते हैं, या तो वो आपको क्या कह देगा, ए आई जी दे देगा। देखिए दो तरह के कौन से क्वेश्चन है, या तो वो ए आई जी का कोई एक फंक्शन दे देगा आपको, कुछ भी इस तरह से आई प्लस जे का मोड करके दे दिया और कह देगा टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स बनाओ, या इस तरह से कोई एक इक्वेशन वाली दे देगा आपको जिसमें मैट्रिक्स ही दे रखी है आपको एक्स और वाई, और ये कह देगा कि एक्स की वैल्यू निकालो या वाई की वैल्यू निकालो। तो कैसे निकालेंगे, दे, देखो दोस्तों दो इक्वेशन दे रखी है, एक्स प्लस वाई दिया है और एक्स माइनस वाई दिया है। आप क्या करिए, दोनों को ऐड कर दीजिए, दोनों को प्लस कर दीजिए, ठीक है। प्लस करेंगे, ये माइनस का वाई है, ये प्लस का एक्स है, कितना आ जाएगा आपके पास में टू एक्स आ जाएगा। अब देखिए इधर मैट्रिक्स का एडिशन होगा, मैट्रिक्स का एडिशन होगा तो हमें पता है कि कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट में कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट मिलेंगे। थ्री माइनस सेवन करेंगे, ये आ जाएगा आपके पास में माइनस का फोर, माइनस फाइव और, अ, माइनस का वन ये आ जाएगा आपके पास में माइनस का सिक्स, टू और एट ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा टेन, नाइन और वन को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा टेन आ जाएगा। अभी ये आंसर नहीं आया है क्योंकि हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, ये किसकी वैल्यू है टू एक्स की है, तो वन टू उधर जाएगा तो उधर हो जाएगा दोस्तों ये वन बाई टू इंटू, ठीक है, minus four minus six ten and ten, ये आपका यहाँ पे ये मैट्रिक्स बना है। ये अगर मैट्रिक्स के बाहर कोई भी जो एलिमेंट हो, स्केलर हो, वो अंदर जाके क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई हो जाता है। तो कर दीजिए आपका फोर बाई में भी क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। देखिए four minus four into one by two करेंगे तो फोर बाई में कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। इधर कितना आ जाएगा आपके पास में सिक्स बाई में टू आ जाएगा, यहाँ कितना आ जाएगा टेन बाई में टू आ जाएगा, यहाँ पे भी टेन बाई में टू आ जाएगा, ठीक है।
अब इसको काट दीजिए, सिंपल सी बात यही है कि ये है आपका माइनस टू आ जाएगा, ये सिक्स को काटेंगे तो माइनस थ्री आ जाएगा, ये आपका कितना आ जाएगा फाइव, और ये भी कितना आ जाएगा आपके पास में फाइव। तो यहाँ से क्या निकल के आने वाला है दोस्तों आपके पास माइनस टू माइनस थ्री और फाइव फाइव, ये आपका क्या आ गया है आंसर। जो भी इसका ऑप्शन आपको करेक्ट दिखाई दे रहा है उसको टिक कर दीजिएगा, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग इसका ऑप्शन दिखाई दे रहा है बी ऑप्शन, ठीक है, माइनस टू माइनस थ्री और फाइव फाइव जो बी ऑप्शन है वो इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों हमारा। क्वेश्चन नंबर इलेवन में इसने क्या पूछा है, इसने कहा है if A is equal to एक मैट्रिक्स दे रखी है और बी इज इक्वल टू एक दूसरी मैट्रिक्स दे रखी है। आपसे ये पूछना चाहता है two of A plus B पूछना चाहता है। तो आप क्या करिए दोस्तों, टू ऑफ ए का मतलब है इस ए मैट्रिक्स को किससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो से। तो दो से करेंगे तो ये हर एक एलिमेंट से मल्टीप्लाई होगा, टू टू जा फोर आ जाएगा, ये माइनस का टू हो जाएगा, ये एट हो जाएगा, टू फोर का एट हो जाएगा, टू का फोर हो जाएगा। प्लस में क्या करिए, देखिए यहाँ पे भी इस प्लस सिंपली बी करना है तो बी को तो डायरेक्टली आपने ऐड ही करना है, तो कर दीजिए इसको। वन लाइन क्वेश्चन भी कर सकते हो आप दोस्तों। देखिए ये सीधा पता लग रहा था तो आप वैसे भी कर सकते थे। अब आप क्या करिए, four into four, four plus four कितना आ जाएगा एट, माइनस टू प्लस का थ्री कितना बच जाएगा आपके पास में प्लस का वन, एट माइनस टू बचेगा आपके पास सिक्स, फोर प्लस थ्री कितना बच जाएगा सेवन। ये क्या आ गया है दोस्तों, इसका आंसर निकल के आ गया है। अगर आप इसका ऑप्शन वेरीफाई करना चाहे तो दे, देखिए दोस्तों एट वन सिक्स फाइव दे रखा है इसने, और एक्चुअल में ऐसा हमारे पास आंसर कोई है ही नहीं, तो इसका आंसर आ जाएगा नन ऑफ दीज, ठीक है। अब बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, इसने क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है इसने कहा कि आपके पास में दो मैट्रिसेज हैं, ठीक है। Assume that X and Y are two matrices of order two cross N and two cross P respectively. दो मैट्रिसेज दे रखी है आपको, एक्स जिसका ऑर्डर है टू क्रॉस एन और वाई का दे रखा है two cross P. If N is equal to P, अगर एन आपका किसके बराबर होगा पी के, तो आप ये बताइए कि जो सेवन एक्स माइनस फाइव, सॉरी ये थोड़ा सा यहाँ पे मैं करेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, seven x minus five y इसका वैल्यू क्या आएगा ये हमसे पूछना चाह रहा है। तो देखिए बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आप छटपटाने लगते हैं। दिक्कत ये है कि आप लोग पहले समझते नहीं है कि क्वेश्चन में क्या है, क्या लॉजिक है, तो इसका ऑर्डर पूछ लिया। अब आप कहोगे सर ऑर्डर जैसी चीज़ें हमें आती नहीं है, एक लंबी चौड़ी मैट्रिक्स का क्वेश्चन है तो सर ऐसा हमसे आपको लगेगा कि सर और सर ये तो थ्योरम है। थ्योरम नहीं है बच्चे, ये देखो ध्यान से क्या है, एक्स एक मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर कितना है टू क्रॉस एन है। तो देखिए सेवन अगर मैट्रिक्स को क्या करता हूं मैं सेवन यानी एक स्केलर से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो भी इसका ऑर्डर कितना रहेगा आपके पास में टू क्रॉस एन रहेगा, minus five into Y, Y का ऑर्डर हमें कितना दे रखा है टू क्रॉस पी दे रखा है, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स क्या है, जब भी दोस्तों यहाँ पे लॉजिक ये लगता है कि दो मैट्रिक्स आप ऐड या सब्ट्रैक्ट कब करते हैं, अगर वो मैट्रिक्स क्या हो, कंपेरेबल हो, यानी उनका ऑर्डर सेम हो, ठीक है। तो देखिए इस ऑर्डर को किसके बराबर होना पड़ेगा, इसके प्लस करने के लिए या माइनस करने के लिए दोनों को इक्वल होना पड़ेगा। तो इसका मतलब है टू क्रॉस जो एन है वो किसके बराबर आएगा आपका, टू क्रॉस पी के। आपको पता है जब भी ऑर्डर इक्वल होता है तो चलो टू तो टू के सामने है, ठीक है। एन का वैल्यू कितना होना चाहिए, पी होना चाहिए। एन का वैल्यू कितना होना चाहिए, पी होना चाहिए, तभी ये मैट्रिक्स क्या हो सकती है आपकी, इस तरह का सॉल्यूशन हो सकता है। ऑर्डर अगर एन और पी इक्वल नहीं आए तो ये आप सोल्व नहीं कर सकते। तो इसने ऑप्शन क्या क्या दिए हैं, ऑप्शन जरा देख लो आप। ऑप्शन इसने कहा है दोस्तों कि इसका ऑर्डर होगा पी क्रॉस टू या टू क्रॉस एन या एन क्रॉस थ्री या पी क्रॉस एन ऑर्डर होगा इसका। देखिए सबसे पहले इसकी बात है, ऑर्डर क्या हो सकता है आपका, देखिए ऑर्डर सेम होना चाहिए, यानी इसका ऑर्डर है टू क्रॉस एन होना चाहिए या क्या होना चाहिए, टू क्रॉस पी होना चाहिए। जहां पे भी ये ऑप्शन मिलेगा आपको, दोनों में से जो जहां पे भी मिल जाए। देखिए टू क्रॉस एन दे रखा है क्या कोई ऑप्शन में, हाँ बी ऑप्शन दे रखा है तो बी इसका सही हो जाएगा। अगर ये ऑप्शन नहीं दिया होता तो ये अगर दिया होता तो भी सही है, for any value of P, P की चाहे जो मर्जी वैल्यू होती, लेकिन एन किसके बराबर होता आपका, पी के जो इसने दे ही रखा है, तो आपकी कोई भी वैल्यू ले सकता है। तो इसका ऑर्डर क्या आएगा, टू क्रॉस एन आएगा या कितना आएगा आपका, टू क्रॉस पी आएगा। उम्मीद आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है उसमें क्या दे रखा है आपको, एक दो मैट्रिसेस इक्वल करके इस तरह से इनइक्वालिटी दे रखी है आपको। ये कहता अगर ये इसके इक्वल है तो आप किसकी वैल्यू निकाल के दिखाइए, हमें x की वैल्यू निकाल के दिखाइए। तो निकाल देते हैं, कोई बड़ा मुश्किल काम नहीं है। देखिए कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को कंपेयर करिए, ये किसके सामने होगा, two x plus five y, किसके, इसके सामने कौन है, थ्री है, तो इसके बराबर कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। ये आपके पास में एक नंबर इक्वेशन है। दूसरा देखिए आपके पास में क्या है, y प्लस सेवन किसके बराबर आएगा आपका, सिक्स के। यहाँ से y का वैल्यू पहले निकल सकता है तो निकाल लीजिए, y का वैल्यू आ जाएगा दोस्तों सिक्स माइनस सेवन यानी माइनस का वन, और इसको क्या कर दीजिए, फिर से पुट कर दीजिए वन में, यानी y का वैल्यू तो निकल के आया मेरे पास यहाँ पे माइनस का वन, और x का वैल्यू निकालना है तो two x plus five y, y का वैल्यू है मेरे पास माइनस का वन, कितना है माइनस का वन है, सामने कितना है आपका थ्री दिया हुआ है। तो यहाँ से इसको सोल्व करेंगे, टू एक्स माइनस का फाइव आएगा, उधर क्या है थ्री है, ये माइनस का फाइव उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस का two x is equal to आ जाएगा, two x is equal to three plus में कितना आ जाएगा फाइव, यानी two x is equal to कितना आ जाएगा एट, एक्स का वैल्यू आ जाएगा दोस्तों फोर। इसने अगर हमसे सिर्फ एक्स की वैल्यू पूछी है तो हम एक्स की बता देंगे, अगर दोनों की पूछी है तो हम दोनों की वैल्यू बता देंगे। इसने एक्स की पूछी है, एक्स की वैल्यू निकल के आई है हमारे पास फोर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका क्या रहेगा, डी रहेगा। उम्मीद है दोस्तों ये समझ आ गया होगा आपको, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 देखिए दोस्तों क्या दिया है आपको, इस तरह से दे रखा है इसने x into two by three plus में y इंटू माइनस वन और वन, ये मैट्रिक्स दे रखी है is equal to ten five. तो ये पूछ रहा है value of x and y, x और वाई की वैल्यू कितनी आएगी। तो आपको पता है देखो कोई भी जो चीज़ मैट्रिक्स के बाहर पड़ी होती है वो अंदर हर एक एलिमेंट से मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो ये अंदर जाके क्या हो जाएगा आपका टू एक्स, ये कितना हो जाएगा आपका थ्री एक्स प्लस में क्या दे रखा है आपको यहाँ पे वाई अंदर चला जाएगा, कितना आएगा माइनस का वाई, ये क्या आएगा प्लस का वाई इज इक्वल टू कितना दे रखा है दोस्तों आपको टेन और फाइव। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ से आप सोल्व कर लीजिए इसको, two x minus y is equal to कितना ten, three x plus y is equal to कितना है आपका फाइव है। ये दो इक्वेशन आ गई है दोस्तों आपके पास में, दोनों को क्या कर लो सोल्व कर लो और आपका आंसर आ जाएगा। कैसे सोल्व करेंगे देखिए दोनों को ऐड कर देते हैं, यहाँ पे माइनस का वाई है, यहाँ क्या है प्लस का वाई है, दोनों को ऐड कर दो ताकि ये कट जाए। कटेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों five x is equal to fifteen. Okay, यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना आ गया आपके पास में थ्री आ गया। एक्स बराबर कितना मिल के आया मेरे को थ्री आया। अब मुझे वाई का वैल्यू निकालना बाकी है, इसको क्या करेंगे कोई भी एक इक्वेशन में रख दो, ये वन और टू जो हमने बनाई है वहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। तो हमारे पास इक्वेशन क्या है वन जो है two x minus y is equal to ten, तो यहाँ से टू एक्स माइनस सॉरी हमारे पास वैल्यू निकल के आई है इसमें x की, x का वैल्यू कितना निकला है मेरे पास थ्री है, तो two into three minus y is equal to कितना है आपके पास में टेन है, ये कितना आएगा आपका six minus y is equal to कितना टेन, सिक्स को उधर ले जाइए क्या हो जाएगा माइनस, माइनस का y is equal to ten minus का सिक्स, कितना निकल के आ गया four, minus y is equal to plus का फोर, यानी y का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों आपके पास में माइनस का फोर। तो जहाँ पे भी हमें ऑप्शन में नजर आएंगे ये दोनों बातें भी x बराबर तो थ्री है, y is equal to क्या है फोर है। यहाँ आप गलती ये कर सकते हो दोस्तों कि हो सकता है आपको या तो x की, अगर आप कई बार क्या होता है बच्चे ये करते हैं स्मार्टनेस दिखाने के चक्कर में कि ए की वैल्यू निकालते हैं और उसी से ऑप्शन टिक करने की कोशिश करते हैं, तो हो सकता है गलत भी हो, ठीक है, तो उससे ऑप्शन कहीं गलत मत कर देना भाई x बराबर थ्री दे रखा हो आपका वो यही आंसर है, ठीक है। तो y का वैल्यू भी निकालना जरूरी है, इसको डैम श्योर होने के बाद ही आप लोग क्या करेंगे आगे बढ़ेंगे। तो इसका जहाँ पे भी दिया है फर्स्ट ऑप्शन जो है हमारा x is equal to three and y is equal to minus four, ये हमारा क्या है इसका करेक्ट आंसर है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो 15 है उसमें आपको क्या दिया है, इसने एक मैट्रिक्स ए दिया है और एक मैट्रिक्स ऐसा दिया हुआ है के ए, यानी ए को जब हम के से मल्टीप्लाई करेंगे तो इस तरह से वैल्यू दे रखी है। ये कहता है find the value of K A and B, K की भी वैल्यू निकालो, ए की भी और बी की भी। कैसे निकालेंगे दोस्तों, सबसे पहले देखिए सबसे पहले हम के ए की वैल्यू निकाल लेते हैं। के ए की एक तो दे रखी है हमें वैल्यू वो, और दूसरा इससे निकाल लेंगे तो कितना निकलेगा दोस्तों, के अंदर मल्टीप्लाई करना है आपने सिंपली, ठीक है, तो कर दीजिए इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास के जीरो अंदर चला जाएगा, जीरो के साथ के को मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, जीरो टू का कितना आ जाएगा, टू के आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा आपके पास में थ्री के आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा आपके पास में माइनस का फोर के। ये क्या है आपका के ए है, ये क्या है आपका के ए है, ठीक है। एक के ए ये हमने निकाला और दे ये रखा है, तो दोनों को आप क्या रख सकते हो, इक्वल रख सकते हो दोस्तों। Zero three A two B and twenty four दे रखा है, दोनों को आप क्या कर दीजिए, इक्वल रख दीजिए। तो सबसे पहले जीरो के सामने जीरो है, टू के के सामने थ्री ए है, तो इसको हम बाद में देखेंगे। क्यों ना हम ऐसा कर लें कि सबसे पहले इनको कंपेयर कर लें ताकि हमारे पास एक वेरिएबल की वैल्यू आ जाए। माइनस का फोर के किसके बराबर आया दोस्तों आपका ट्वेंटी फोर के, तो यहाँ से जैसे ही आप काटोगे आपके पास में कितना वैल्यू आ जाएगा, माइनस का सिक्स आ जाएगा, ठीक है। माइनस का सिक्स के का क्या आ गया, वैल्यू आ गया। अब आप क्या करिए, बाकी इक्वेशन को सोल्व करिए। इनको जब कंपेयर करोगे तो टू ए, सॉरी टू के किसके बराबर आएगा आपका, थ्री ए के बराबर आएगा। यहाँ से टू इंटू के का वैल्यू रख दीजिए, two into six is equal to कितना दे रखा है आपको, थ्री ए दे रखा है। ये थ्री यहाँ मल्टीप्लाई में है, इधर आके क्या आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, टू इंटू माइनस का सिक्स, इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का टू। तो ए का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों आपके पास में, माइनस का फोर आएगा। इसी तरीके से हम किसकी वैल्यू निकाल देंगे, बी की वैल्यू निकाल देंगे। बी की वैल्यू निकालने के लिए आप क्या करोगे, टू बी किसके इक्वल आएगा आपका, थ्री के के। टू बी है वो किसके बराबर आएगा, थ्री के के, ठीक है। तो थ्री इंटू के, के का वैल्यू मैंने रख दिया है, के का वैल्यू हमारे पास कितना था, माइनस का सिक्स है, तो टू बी बराबर ये कितना आ जाएगा आपके पास में, माइनस का एटीन, और टू बी बी ये टू मल्टीप्लाई में इधर आके कहाँ आ जाएगा, डिवाइड में, तो इसका वैल्यू कितना आ गया, माइनस का नाइन। तो के का वैल्यू पहले पूछा है तो पहले लिख लो एक बार ज़रा, के का वैल्यू कितना है, माइनस का सिक्स है, बी का वैल्यू, ए का वैल्यू लिख लें हम, ए का वैल्यू निकला है दोस्तों हमारे पास माइनस का फोर और बी का वैल्यू निकला है मेरे पास माइनस का नाइन, ठीक है, और बी का वैल्यू निकला है माइनस का नाइन। तो जो भी इसका ऑप्शन होगा वो आपका क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए इसमें कहाँ दे रखा है आपको, पहला ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है दोस्तों, ठीक है, जिसमें k is equal to minus six और a is equal to minus four और b is equal to minus का नाइन दे रखा है, तो वो हमारा क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटीन है वो क्या दे रखा है इसने, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में इसने दो मैट्रिक्स दी आपको, ए और क्या दे रखी है, बी। तो ये हमसे क्या पूछ रखा है, ए मैट्रिक्स का ऑर्डर दे रखा है दोस्तों, in if the order of A is three cross four and order of B is two cross three then find the order of A B and B A. यानी आपको ए का ऑर्डर दिया है और बी का ऑर्डर दिया है, आपने किसका ऑर्डर निकालना है, ए बी का, यानी ए इंटू बी पूछ रहा है दोस्तों, यानी ए क्रॉस बी की पूछ रहा है, यानी मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन का क्या तरीका होता है। तो पहले तो सारे के सारे सुन लो तरीका क्या है उसका, शॉर्ट ट्रिक है ये इसकी। क्या ट्रिक है, देखिए अगर आपके पास मान लो कोई एक मैट्रिक्स है, एक्स है, दूसरी क्या है वाई है, इसका ऑर्डर अगर मान लो एम क्रॉस एन है, इसका क्या है पी क्रॉस क्या है आपके पास में क्यू है। तो पहली बात तो यहाँ पे ये मैट्रिक्स मल्टीप्लाई तभी होंगी दोस्तों अगर एन और पी क्या हो आपके इक्वल हो, यानी पहली के नंबर ऑफ कॉलम और दूसरी के नंबर ऑफ कॉलम क्या होंगे सेम होंगे, तब तो वो मल्टीप्लीकेबल है, अदरवाइज आप मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन नहीं कर सकते। पहले के कॉलम दूसरे के क्या रो, अगर वैसे समझना है तो कोई भी दो मैट्रिक्स का ऑर्डर लिख लेना और इस तरह से ये जो मैंने रेक्टेंगल बना के लिखा है उस तरह से आप समझ लेंगे। ये अगर इक्वल है तो तो मैट्रिक्स क्या होगी, मल्टीप्लाई होगी, अदरवाइज नहीं होगी। और जब ये कह दे कि नई मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या आएगा तो बच्चे लोग ये देखेंगे आप लोग यहाँ पे इसको पूरे पार्ट को काट देंगे, यानी एन को भी और पी को भी, क्या बच गया आपके पास एम क्रॉस क्या बच गया क्यू। तो ये इस मैट्रिक्स का क्या होगा आपका ऑर्डर होगा। अब इसको अप्लाई भी कर दो जरा, यहाँ पे पहली मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या दिया दोस्तों आपको थ्री क्रॉस फोर, ठीक है। तो ये पूछ रहा है दूसरा टू क्रॉस थ्री दे रखा है आपको इसने, ठीक है। तो ए बी का मल्टीप्लिकेशन तो कुछ इस तरीके से होना चाहिए था, क्या ये दोनों इक्वल हैं, क्या ये दोनों इक्वल हैं, ठीक है। तो ये तो मल्टीप्लाई हो ही नहीं सकता, मैंने कहा था ना इन दोनों को क्या होना पड़ेगा, इक्वल होना पड़ेगा, इक्वल है नहीं तो ए क्रॉस बी तो नोट डिफाइंड है, क्या है नोट डिफाइंड, ए और बी की तो आप मल्टीप्लिकेशन कर ही नहीं सकते, ठीक है। दूसरा बी ए अगर होता तो, यानी कि बी का ऑर्डर पहले लिखो, बी का ऑर्डर क्या था, बी ए अगर हमें करनी होती तो बी ए में क्या था आपका टू क्रॉस थ्री और थ्री क्रॉस फोर, तो यहाँ पे तीन तीन इक्वल है, तो यानी इनका मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। और उसका नया ऑर्डर क्या आ जाएगा, बीच वाले को हटा देंगे तो ये आ जाएगा आपके पास टू क्रॉस फोर इसका ऑर्डर आ जाएगा। तो जहाँ पे भी ऐसा ऑप्शन आपको दिखाई देता है वो आप लिख देंगे। इसने क्वेश्चन में ऑर्डर में भी क्वेश्चन पढ़ना भी जरूरी है। ए बी पहले कहा है और बी ए क्या कहा है बाद में, तो ए बी का आएगा नोट डिफाइंड, बी ए का कितना आएगा आपका टू इंटू फोर। तो जो पहला ऑप्शन है हमारा वो इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाकी आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 देखिए दोस्तों, इसने कहा है इफ ए इज कोई मैट्रिक्स, एक मैट्रिक्स दे रखी है टू वन फोर और इसका दूसरा रो है वो है फोर वन फाइव, और इसी तरह से एक और मैट्रिक्स दे रखी है B three minus one two two और वन थ्री, इस तरह से दो मैट्रिक्स दे रखी है। तो ये पूछ रहा है ए बी और बी ए का ऑर्डर क्या होगा। इसने क्या पूछा हमसे, वही पिछले क्वेश्चन की तरह ए बी और बी ए का ऑर्डर पूछ रहा है ये हमसे। तो इस मैट्रिक्स के अंदर क्या है उससे हमें कुछ भी मतलब नहीं है। आपने सिर्फ इसका ऑर्डर देखना है। ऑर्डर कैसे देखते हैं, दो पहली रो काउंट कर लो, कितनी रो है, दो है तो दो लगा दो क्रॉस का साइन। कितने कॉलम है, वन टू थ्री, तो इसका ऑर्डर कितना हो गया, टू क्रॉस थ्री। इसका देखेंगे कितनी रो है इसमें, वन टू एंड थ्री, तो इसमें कितनी है, थ्री है। कॉलम कितने हैं आपके, टू है। ठीक है, तो देखें इसको। अब आपको मैंने जो ट्रिक बताई थी उसी का यूज़ करते हुए देखिए ये ऑर्डर दे रखे हैं आपको। पहले तो ये देखना है कि ये मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है कि नहीं है। ठीक है, सबसे पहले तो आप ये चेक करेंगे कि इसका मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है कि नहीं है। तो क्या लग रहा है आपको, मल्टीप्लिकेशन होगा? जी हाँ बिल्कुल होगा, क्योंकि ये दोनों पहले के रो दूसरे के, सॉरी पहले के कॉलम दूसरे के रो क्या आ रहे हैं आपके, सेम आ रहे हैं। तो ये मैट्रिक्स मल्टी, इस तरह से ऑर्डर लिख लो और इसको रेक्टेंगल में ले लो, हमेशा ही पता लग जाएगा, कोई फार्मूला भी याद करने की जरूरत नहीं। तो नई मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर क्या आएगा, इसको काट देंगे तो ये आ जाएगा आपके पास में टू क्रॉस टू आ जाएगा। ये किसका ऑर्डर है, ए बी का है। यही अगर हमसे किसका पूछ लिया होता उसने, बी ए का, तो बी ए का ऑर्डर पहले लिखो क्या है, थ्री क्रॉस टू है। इसका कितना है आपके पास में, टू क्रॉस थ्री है। ठीक है, ओके। तो फिर से यहाँ पे हम क्या करेंगे, वही पद्धति लगाएंगे, वही मेथड लगाएंगे। दोनों देखो इक्वल कर हैं तो, तो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन है। नया ऑर्डर कितना आएगा दोस्तों आपके पास में, थ्री क्रॉस थ्री आएगा। ठीक है, समझ में आ गया। तो इसका जो भी ऑप्शन है हमें करेक्ट नजर आएगा वो आप यहाँ से टिक कर देंगे। तो इसका ऑर्डर है हमारे पास two cross two and three cross three, जो कि ऑप्शन नंबर बी है, वो हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। एक बहुत बड़ी बात यहाँ से हमें एक समझ में आती है, क्या ए बी और बी ए इक्वल होते हैं? मैट्रिक्स में कभी भी नहीं होते हैं, मैट्रिक्स में ये इक्वल नहीं होते हैं। इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, दिमाग में रखना। यहाँ से क्लियर भी हो गया। देखिए ए बी तो निकला है टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स और बी निकला है मेरे पास थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स, तो क्या ये कभी भी इक्वल हो सकते हैं? एलिमेंट की बात तो बाद में आएगी, कभी भी नहीं होगा। ठीक है, तो क्लियर हो गया ये आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका क्वेश्चन नंबर एटीन, मैंने पहले लिख के रखा हुआ है। ए दे रखा है आपको, उसमें एक मैट्रिक्स है, उसमें क्या है आपका आयोटा जीरो जीरो और माइनस का आयोटा, बी दे रखा है जीरो आयोटा आयोटा और जीरो। तो ये आपसे पूछना चाह रहा है कि ए बी की वैल्यू निकालिए। किसकी वैल्यू निकालिए, ए बी की। तो ए बी का मतलब है दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो अब देखिए भाई, मल्टीप्लाई करना आता है आप लोगों को, ठीक है, नहीं आता तो कोई बात ना, इंट्रोडक्शन जो मैंने मैट्रिक्स चैप्टर जहाँ कंप्लीट करवाया है वहाँ से वो वीडियो देख लो, समझ आ जाएगा। ठीक है, जीरो आयोटा आयोटा और जीरो, ये हम लोगों ने लिख दिया। अब मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं, इधर रो लेते हैं, इधर क्या लेते हैं, कॉलम लेते हैं, इनकी मल्टीप्लाई करो। जीरो इंटू आई आयोटा कितना आएगा, जीरो, जीरो इंटू आयोटा ये भी क्या आएगा दोस्तों आपके पास में जीरो। पहला एलिमेंट क्या आ गया, जीरो। अब क्या करिए कि दूसरा कॉलम ले लीजिए, iota into iota, iota into iota करेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास में, आयोटा का स्क्वायर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, आयोटा का स्क्वायर आ जाएगा। जीरो इंटू जीरो करेंगे प्लस में क्या आएगा, जीरो।
आगे बढ़िए, इस, अब दूसरी रो उठा लेंगे तो क्या आएगा, जीरो इंटू जीरो कितना आएगा, जीरो, माइनस आयोटा प्लस का आयोटा कितना आ जाएगा आपके पास में, माइनस आयोटा स्क्वायर कितना आ जाएगा, माइनस आयोटा स्क्वायर। और फिर इसको दूसरे कॉलम से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो इंटू आयोटा कितना आएगा, जीरो प्लस में माइनस आयोटा इंटू जीरो कितना आएगा, जीरो। तो आपके पास में जो ओवरऑल मैट्रिक्स है वो क्या निकल के आ गई है, zero minus iota square iota square, ठीक है, और क्या आ गया है, जीरो आ गया है, ठीक है। एक ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे ये आयोटा की वैल्यू भी रख दे, तो आयोटा स्क्वायर का वैल्यू होता है दोस्तों आपके पास में कितना, माइनस का वन, और माइनस का आयोटा स्क्वायर है यानी माइनस आयोटा स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन, बाहर भी एक माइनस है, क्या आ जाएगा, प्लस का वन आ जाएगा, इंटू क्या आ गया, जीरो। तो ये जहाँ पे भी ऑप्शन दिखेगा इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगर हम ऑप्शन की फिराक में देखें तो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वो सही आ रहा है। कई बार बच्चे क्या करते हैं, जैसे ही ये जीरो दिखा ना वो कह देते हैं सर ये इसको जीरो बना देगा इसको। कई बार बच्चे ऐसा गलती करते हैं, एक जीरो दिखा और उसको सीधा ही क्या बोल देते हैं, जीरो मैट्रिक्स बोल देते हैं, वो आपका गलत हो जाता है। तो उम्मीद आपको समझ आ गया होगा, फिर भी कोई समस्या है तो आप हमें बता देंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखिए आपका क्या है, इसने एक मैट्रिक्स दे रखी है A is equal to two three minus का फोर। इसका ऑर्डर कितना है दोस्तों देख लीजिए यहाँ से फटाफट से, ए की रो है और कॉलम तीन है, इसका ऑर्डर है वन क्रॉस थ्री। बी एक मैट्रिक्स दे रखी है जिसमें आपके पास में तीन रो है, वन टू थ्री है और कॉलम कितना है, वन है। तो पहले तो हमें चेक ही करना होता है कि क्या ये मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, ठीक है। तो पहले तो हमें नज़र आ रहा है कि ये मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन क्या है जी, पॉसिबल है। पॉसिबल है, उसके बाद उसका ऑर्डर कितना आएगा, वन क्रॉस वन का आएगा। तो यहाँ से पहली चीज़ तो ये क्लियर होनी चाहिए आपको। अब देखिए इसमें मल्टीप्लाई करना शुरू कर दीजिए, कैसे करेंगे। तो आपको दे रखा है इसने टू थ्री एंड फोर माइनस का फोर, और बी दे रखा है आपको कितना, थ्री फोर एंड टू दे रखा है। तो इधर से रो, इधर से क्या कॉलम किसके इक्वल आएंगे, देखो टू इंटू थ्री कितना आएगा आपके पास में सिक्स, थ्री इंटू फोर कितना आएगा प्लस में ट्वेल्व आएगा। ऑर्डर एक क्रॉस एक का ही आना है, ठीक है। ऑर्डर कितना आना है वन क्रॉस वन, यानी एक ही रो होगी और एक क्या होगी, कॉलम होगी। थ्री इंटू फोर करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका ट्वेल्व आ जाएगा, माइनस फोर इंटू टू करेंगे कितना आ जाएगा आपके पास में माइनस का एट आ जाएगा, ठीक है। तो अब इनको ऐड कर दीजिए, जो भी आंसर आता है वो लिख दीजिए। ये आ जाएगा एटीन माइनस एट, ठीक है। ये आ जाएगा आपके पास में मैट्रिक्स के अंदर क्या टेन आ जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद आपको समझ आ गया होगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे ये ऑप्शन में सिंपली दस दे रखा है दोस्तों इसने, ठीक है। हमारा दो दो तरीके से यहाँ से सीखो, इसने सिर्फ कितना दिया है आपको दस दिया है। तो दस नहीं दोस्तों, दस को भी किसके अंदर होना चाहिए, मैट्रिक्स के अंदर होना चाहिए था।
तो दस नहीं है तो इसका ऑप्शन राइट क्या कर देंगे, या तो ये इसमें आना चाहिए इक्वल्स टू, सीधा दस नहीं कह सकते, मैट्रिक्स है तो मैट्रिक्स की सीधी सी बात है। पहले दिन हमने क्या कंडीशन पढ़ी थी कि उसके बाहर ये क्लोज्ड ब्रैकेट होनी चाहिए। इसने ऑप्शन में दस जरूर दिया है दोस्तों, लेकिन दस के बाहर ब्रैकेट नहीं है, तो इसका मतलब इसका ऑप्शन ये नहीं है, और भी बाकी कोई ऑप्शन इसमें मैच नहीं कर रहा है, तो ये इसका ऑप्शन नहीं बनेगा। नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पे, अ, क्या करेगा ये, आगे थोड़ा सा क्वेश्चन का थोड़ा सा कैलकुलेशन बढ़ाता जा रहा है ये धीरे धीरे, अगर हम देखें नोट करें तो। अब देखिए वन टू थ्री फोर दे रखा है आपको, ठीक है, तो आप इसकी मल्टीप्लाई कर दीजिए पहले, ठीक है। मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका ऑर्डर कितना आएगा दोस्तों, देखिए इसका ऑर्डर है आपका वन क्रॉस टू, ठीक है। इसका ऑर्डर कितना है दोस्तों आपके पास में टू क्रॉस वन, जब मल्टीप्लाई करेंगे तो वन क्रॉस वन का आएगा आपके पास में एलिमेंट, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करिए क्या आएगा, वन इंटू थ्री कितना आ जाएगा थ्री, प्लस में टू इंटू फोर कितना आ जाएगा दोस्तों एट, प्लस में। अब इसको भी मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो सामने एक और मैट्रिक्स दे रखी है आपको, ठीक है, प्लस में ये जो एक और मैट्रिक्स दे रखी है इसको भी मल्टीप्लाई कर दीजिए। वन इंटू वन कितना आएगा आपके पास में माइनस का वन, टू इंटू जीरो कितना आएगा जीरो आएगा, प्लस थ्री इंटू वन करेंगे कितना आएगा थ्री, फोर इंटू जीरो करेंगे कितना आएगा जीरो। ओके, अब दोनों को सोल्व कर दीजिए, एट और थ्री कितना हो गया इलेवन हो गया, प्लस में यहाँ से करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री माइनस का वन यानी आपका बच जाएगा टू। दोनों को फिर से ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास में थर्टीन आ जाएगा। ये क्या है दोस्तों आपका आंसर है, जिसमें भी इसने लिखा है थर्टीन, तो ये आपका क्या है आंसर। तो जो मैंने कहा था ना पिछले क्वेश्चन में मिसप्रिंट हुआ होगा, अगर आपने ऑप्शन भी देखें तो हम या तो नन ऑफ these करिएगा उसमें, ठीक है, या ऐसा जहाँ पे भी दिखेगा तभी इस क्वेश्चन में इसने ठीक लिखा है मैट्रिक्स थर्टीन, ठीक है, ये लिखा हुआ है, तो ये इसका क्या है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी फर्स्ट है आपका, क्या दे रखा है आपको, एक मैट्रिक्स दे रखी है A is equal to zero zero two zero, और ये कह रहा है फाइंड ए ट्वेल्व, ए की पावर ट्वेल्व यानी ए को आपको बारह बार मल्टीप्लाई करना है। नहीं, बिल्कुल नहीं, यहाँ पे कुछ मज़ेदार होने वाला है दोस्तों, क्वेश्चन बड़ा आसान है, इसको देख के तो बहुत से बच्चे तो इस क्वेश्चन को छोड़ ही देंगे भी ए को बारह बार मल्टीप्लाई कौन करे। तो आप एक काम करिए दोस्तों, आपको एक तरीका बताता हूँ। सबसे पहले ए डॉट ए निकालिए, यानी ए स्क्वायर निकालिए। सबसे पहले आप ए स्क्वायर का मतलब है ए की खुद के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, देखते हैं ज़रा क्या आता है, ठीक है। ए की खुद के साथ मल्टीप्लाई करनी है आपने तो क्या आएगा, ठीक है, पहले ही रो पहला कॉलम, ठीक है, क्या आएगा जीरो इंटू जीरो, चलो ये तो जीरो प्लस क्या आ जाएगा जीरो, दूसरा कॉलम जब आप लोगे तो क्या आएगा, जीरो प्लस जीरो आएगा। फिर जब ये वाली रो लोगे तो क्या आएगा, टू इंटू जीरो, ये क्या आ जाएगा दोस्तों आपके पास में जीरो, टू इंटू जीरो ये भी क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। फिर इसको आगे मल्टीप्लाई करेंगे, टू इंटू जीरो ये भी जीरो, जीरो इंटू जीरो, चलो ये तो पहले ही क्या है, जीरो है। तो आपकी मैट्रिक्स क्या निकल के आ गई दोस्तों, जीरो जीरो जीरो, ठीक है, है ना मज़ेदार। जब देखो दोस्तों इसकी पावर जो दो बार हमने मल्टीप्लाई किया तब भी इसका क्या आ गया आपका, जीरो जीरो आ गया। इसको आगे मल्टीप्लाई करो चाहे ना करो, यानी ये कहना तो ये चाहता है कि इसको ऐसे करो, ए स्क्वायर ए स्क्वायर और ए स्क्वायर, ठीक है, इसको ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे हम, ठीक है, तो आपका क्या आ जाएगा ए की पावर ट्वेल्व। आना क्या है दोस्तों वो आपको जब पता है क्या आना है, जीरो जीरो जीरो, या तो ये ओ आएगा या तो क्या आएगा आपके पास में ओ आएगा। ओ यानी जीरो मैट्रिक्स ही होता है, तो जो भी ऑप्शन आपको नजर आए यहाँ से उसको आप टिक कर देंगे। तो क्या है ऑप्शन आपके पास में जीरो जीरो, ये आपका क्या है करेक्ट ऑप्शन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए आप। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में इसने एक मैट्रिक्स दिया है ए is equals to ये, और ये पूछ रहा है कि क्या कीजिए, ए का स्क्वायर निकाल दीजिए। तो ये तो बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, ए स्क्वायर किसके बराबर होता है आपका ए डॉट ए होता है। इसका मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन आप आसानी से कर लेंगे, ये क्वेश्चन मैं नहीं करवा रहा, सेम मैट्रिक्स है, ठीक है। तो आप इसका मल्टीप्लिकेशन खुद करेंगे क्योंकि इतना तो आपको आना भी चाहिए, ठीक है। इसमें कुछ ट्रिक वगैरह कुछ तो है नहीं, तो ये सिंपल क्वेश्चन था, ये आप कर लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा आसान तो नहीं कह सकते हम, ठीक है, मीडियम लेवल का क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी है, थोड़ा सा अलग तरह का क्वेश्चन है। तो A square is equal to क्या दिया है आपको, आई। आई का मतलब है यहाँ पे यूनिट मैट्रिक्स है या आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी आप इसे बोल सकते हो। तो सबसे पहले आपको ए स्क्वायर चाहिए, ए स्क्वायर का मतलब है ए डॉट ए चाहिए, तो इसको लिख लीजिए आप, ए निकाल दीजिए इसको, सी ए आ गया, ठीक है। इधर कीजिए इसको माइनस ए बी, ठीक है, सी ए, ठीक है। इसको अब आप क्या कर दीजिए, फटाफट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन एक नंबर में है तो आपको इसे पूरा कंप्लीट मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, लेकिन नहीं ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि सारे के सारे एलिमेंट यहाँ पे क्या हैं, अलग अलग हैं। तो देखिए यहाँ पे माइनस ए और यहाँ से कॉलम लेंगे हम लोग, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका प्लस का ए स्क्वायर प्लस में कितना आएगा आपका बी सी, प्लस में आएगा आपका बी सी। फिर देखिए दूसरा, अगर आप इसी का दूसरा कॉलम लोगे तो ये आएगा माइनस का ए बी, ठीक है, और प्लस में आपका आ जाएगा ए बी, प्लस का क्या आ जाएगा minus A into B, A B आ गया, बी ए आएगा, उसको भी मैंने क्या लिख दिया, ए बी लिख दिया, ये प्लस का आएगा, पहले वाला किसका था माइनस का, ठीक है। इज इक्वल्स टू क्या है आपके पास में, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये क्या आएगा माइनस का ए सी, ठीक है, प्लस का ए सी, यानी ये भी क्या आ जाएगा आपका जीरो आ जाएगा। यहाँ पे जब दूसरे कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो आएगा आपका बी सी प्लस में ए स्क्वेयर, ठीक है। ये आपके पास में आ गया है ए स्क्वेयर का वैल्यू, ठीक है। अगर ये कह रहा है ए स्क्वेयर बराबर ये है तो आपको एक क्वेश्चन दे रखी है, बताइए कि कौन सी बात ट्रू है। तो सिंपल सी बात है, देखो सिंपल, ये तो क्या हो गया आपका कट के जीरो हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा। सामने ये किसके दे रखा है, आई के, आई का मतलब है ये आपका इक्वल है वन जीरो जीरो वन के, ठीक है। तो यहाँ से इन दोनों को जब आप कंपेयर करेंगे तो आपके पास में पहला कंडीशन क्या आ जाएगा, A square plus B C is equals to one, या A square plus B C, ये प्लस का वन इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस का वन। एक कंडीशन ये हो सकती है, या दूसरी कंडीशन भी सेम ही है, देखो A square plus B C आएगा वो भी इधर आके क्या है सेम कंडीशन है। तो ये वाला जहाँ पे भी ऑप्शन आपको दिखाई देगा वो सही है। तो पहला ऑप्शन ही इसी का क्या बन गया है यहाँ पे सही दिखाई दे पड़ा है, तो उसको आप टिक कर देंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट, अब नेक्स्ट देखिए आपके पास में क्वेश्चन नंबर क्या है, ट्वेंटी फोर दे रखा है। ट्वेंटी फोर्थ जो क्वेश्चन है आपका क्या है, इसने कहा A and B are two square matrix, so what is the value of A minus B, नीचे इसके ऑप्शन दे रखे हैं हमें। अब देखिए सबसे पहला काम तो जो गलती करवाने वाला काम है वो इसने ऑप्शन में ये दे दिया, क्या ए स्क्वेयर प्लस में आप क्या करोगे B square minus two A B, ये आपका मन करेगा इसको कर देंगे, ठीक है, लेकिन यही तो आपको क्या करवा देगा, गलत करवा देगा, यही तो है नहीं, क्योंकि मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन जो है आपका कम्यूटेटिव नहीं होता। ये क्यों नहीं आएगा सर, तो उसका वजह मैंने आपको पहले बताया था कि ए बी किसके बराबर नहीं होता, बी ए के बराबर नहीं होता। तो सर इसका वैल्यू क्या है, तो देखो प्यारे दोस्तों ए माइनस बी का जो स्क्वायर है आप उसको लिख सकते हो A minus B into A minus का बी। अब आपको इसे मल्टीप्लाई करना है, सबसे पहले ए को इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा ए स्क्वायर, फिर आएगा आपका माइनस का ए बी, ठीक है, फिर आप माइनस बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस बी ए क्या आएगा, ये माइनस का बी ए आएगा, माइनस का क्या आ जाएगा B into B, B square आ जाएगा, सॉरी माइनस माइनस क्या आ जाएगा प्लस का आ जाएगा। ये फर्क है इसमें, क्योंकि इसमें ए बी किसके बराबर नहीं होता, बी ए के बराबर नहीं होता, इसीलिए ये ऑप्शन नहीं आ सकता। तो जहाँ पे भी ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है वो आपका क्या आ जाएगा, करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा, बी जो ऑप्शन है। और बच्चे ये करेंगे जल्दबाजी में इसको इसी को टिक कर देंगे, क्योंकि वो थोड़ा सोचेंगे तो है नहीं कि ये मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स होता है तो आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पे। अब नेक्स्ट ट्वेंटी फिफ्थ जो क्वेश्चन है उसमें आपको इस तरह से दे रखा है, इसने टू माइनस थ्री एक मैट्रिक्स दे रखी है, two minus three one one X और वाई और is equals to one three ये भी एक मैट्रिक्स दे रखी है। तो आपसे ये पूछना चाहता है एक्स और वाई के, तो इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है आपको थोड़ा बहुत मैट्रिक्स वगैरह में चेंज करते देख लीजिए। अब अगर आप ज़्यादा क्वेश्चन करने की जिद करेंगे तो वो होगा यही कि मैं यहाँ पे दो की जगह चार लिख दूँ, यहाँ पाँच लिख दूँ, तो वो हो सकता है। तो क्वेश्चन का टाइप यानी फंडामेंटल्स जो है वो हमने कवर कर दिए हैं। हो सकता है कोई ज़्यादा भी दे दे तो उसमें इतना ही फ़र्क आएगा, जस्ट आप एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो इतनी दिक्कत भी नहीं आएगी। देखिए पहले से रो उठाएंगे दूसरे से कॉलम, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा टू एक्स माइनस का थ्री वाई, ठीक है, इंटू, जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा एक्स प्लस में वाई इज इक्वल्स टू कितना है आपका वन थ्री। तो यहाँ से क्या वैल्यू निकल के आएगा आपके पास में two x minus three y is equals to one, और एक दूसरी इक्वेशन बनेगी एक्स प्लस वाई को किसके बराबर रखेंगे अगर हम थ्री के, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, दोनों इक्वेशन को सोल्व करना है, ठीक है, और एक्स और वाई की वैल्यू निकाल देंगे। कैसे, यहाँ पे देखिए टू एक्स माइनस क्या है three y is equals to one है, इसको इक्वेशन नंबर वन कह दीजिए, इसको टू कह दीजिए, वन को एज it is लिख दिया मैंने। यहाँ पे x है, इसको क्या बना लेता हूँ मैं, इसको भी टू एक्स बनाने के लिए इस पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो ये आएगा two x plus two y, ठीक है, इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे ये क्या आएगा सिक्स आएगा, माइनस का साइन लगा दीजिए क्योंकि सेम साइन होते तो माइनस करेंगे, ये भी क्या हो जाएगा माइनस, ये भी माइनस, ये तो कट गया। Three y minus two y कितना आ जाएगा माइनस का five y is equal to कितना आएगा माइनस का फाइव, माइनस से माइनस कट हो गया, फाइव वाई का वैल्यू कितना आ गया वन। तो बोलिए कोई दिक्कत है तो यहाँ तक वाई का वैल्यू आ गया। अब दूसरी में पुट कर दीजिए इसी को, किस में पुट करके आप वैल्यू निकालेंगे, पुट इन टू, ठीक है, तो कैसे आएगा एक्स प्लस वाई, ठीक है, क्या दे रखा है आपको x plus y is equal to three दिया हुआ है, तो यहाँ पे वाई का वैल्यू वन रख दीजिए, एक्स का वैल्यू निकल आ जाएगा थ्री माइनस वन यानी कितना निकल के आ जाएगा आपके पास में टू निकल के आ जाएगा। ये क्या है इसका आंसर निकल के आ गया। जहाँ पे भी ऑप्शन में आपको ये नज़र आएगा कि x is equals to two and y is equals to one, तो इसका पहला ही ऑप्शन हमारा क्या हो गया है, करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए इसमें हम नेक्स्ट आगे करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। 26 जो क्वेश्चन है उसने इसने कहा है कि if A dash and B dash are the transpose of two matrices A and B, then what is value of A plus B dash. तो देखिए यहाँ से ये सिंपल प्रॉपर्टी में से क्वेश्चन पूछा है उसने। देखिए दो प्रॉपर्टी है, मैं दूसरा रिलेटेड क्वेश्चन भी बता देता हूँ। अगर यहाँ प्लस यहाँ क्या हो माइनस हो, तो यूं होगा कि अगर इसका ट्रांसपोज करना है हमने तो क्या आएगा, ए का भी ट्रांसपोज प्लस है तो प्लस आ जाएगा, प्लस बी का ट्रांसपोज अगर माइनस होता तो क्या आता माइनस। बट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ भाई, ये ध्यान रख लेना, इस तरह की गलती मत कर देना। अगर मैट्रिक्स में मान लो ऐसा होता है कि ए इंटू बी का ट्रांसपोज करना पड़ जाए, हमें क्या करना पड़ जाए, ए इंटू बी का ट्रांसपोज अगर करना पड़ जाए तो वो क्या निकलेगा। देखिए उसमें ये होगा कि पहले बी का ट्रांसपोज आएगा, फिर किसका आएगा, ए का ट्रांसपोज आएगा। नहीं समझ आया? एक और एग्जाम्पल देखो, अगर मेरे पास तीन मैट्रिक्स है एक्स वाई और क्या जेड है, तीनों मल्टीप्लाई में है, उसका अगर ट्रांसपोज करना पड़ेगा तो पहले जेड का ट्रांसपोज आएगा, फिर किसका आएगा, वाई का, फिर किसका ट्रांसपोज आ जाएगा, एक्स का। क्लियर हो गया ये। अब बढ़िए आगे, ठीक है। तो इसका आंसर जो भी आपको दिख रहा होगा इस क्वेश्चन का वो आप इसका टिक कर देंगे। तो इसमें से जो ऑप्शन नंबर सी है वो आपका क्लियरली आंसर आ जाएगा, ए डैश प्लस में बी डैश आ जाएगा। लेकिन मल्टीप्लीकेशन का केस होगा तो आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे, हो सकता है एग्जामिनर आपसे मल्टीप्लीकेशन का भी पूछ ले। नंबर जो 27 है उसमें क्या दे रखा है आपको, इसने कहा है कि ए बी कोई मैट्रिक्स दे रखी है आपको, cos alpha sine alpha minus sine alpha cos alpha, इस तरह से आपको एक मैट्रिक्स दे रखी है। ये पूछ रहा है ए ए डैश की वैल्यू क्या आएगी। सिंपल सम है तो हम कैसे करेंगे इसको, सबसे पहले ए डैश की वैल्यू निकाल लेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे हम, ए डैश की वैल्यू निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, देखिए ए डैश का मतलब है इसका ट्रांसपोज करना है, तो क्या हो जाएगा, कोस अल्फा माइनस का साइन अल्फा उधर चला जाएगा, ठीक है, और इधर क्या आ जाएगा आपका साइन अल्फा आ जाएगा, साइन अल्फा, और ये क्या आ जाएगा आपके पास में कोस अल्फा। ये आपने इसका ट्रांसपोज कर लिया। एक नंबर का है तो आप इसको फटाफट से ऐसे भी कर सकते थे, ठीक है। तो कोस अल्फा साइन अल्फा, मतलब मैं ये कह रहा हूँ भी इसको अलग से निकाल के दिखाने की ज़रूरत नहीं थी अगर आप चाहते तो, ठीक है। Sine alpha cos alpha into क्या करिए, यहाँ पे जो भी इसका ट्रांसपोज निकाला है वो लिख लीजिए, कोस अल्फा माइनस का साइन अल्फा, ठीक है, ये है आपके पास में sine alpha cos alpha, okay, और ये मैट्रिक्स बंद कर दिया। अब इसका सिंपली क्या कर दीजिए, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए। करेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, कोस इंटू कोस अल्फा कितना आएगा, कोस स्क्वेयर अल्फा आएगा, ठीक है, minus sine alpha cos alpha into sine alpha और साइन अल्फा कितना आ जाएगा आपके पास में, साइन स्क्वेयर अल्फा आ जाएगा, ठीक है। और इधर जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा आपके पास में, माइनस का साइन अल्फा, ठीक है, और sine into sine alpha cos alpha plus में क्या आएगा आपके पास में, sine alpha into cos alpha, sine alpha into cos alpha, ये आपके पास में आ गया। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, इस वाले रो को लेंगे तो आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, कोस अल्फा माइनस का साइन अल्फा कोस अल्फा, ठीक है, प्लस में cos alpha into sine alpha, cos alpha into sine alpha, ठीक है, और इधर करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस साइन स्क्वायर अल्फा, ठीक है, प्लस में क्या आ जाएगा, कोस इंटू कोस क्या आ जाएगा, cos square alpha, sine square alpha plus cos square alpha की वैल्यू कितनी होगी, वन होगी। दोनों की वैल्यू कितनी लिख दी मैंने, वन। ये देखिए माइनस का साइन अल्फा कोस अल्फा है, ये साइन अल्फा प्लस का, ये क्या आ जाएगा जीरो, ये भी क्या आ जाएगा जीरो। ये आपने इसकी क्या कर दी है, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कर दिए, तो इसका आंसर आपको ऑप्शन में दिया हुआ मिल जाएगा, आई यानी आइडेंटिटी मैट्रिक्स, इसका क्या आ गया है, आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए इसी पे बेस्ड है।
आपको सेम मैट्रिक्स दे रखी है, ये कह रहा है कि आपने अल्फा की वैल्यू निकालनी है, अगर a प्लस ए डैश किसके बराबर हो, ओ, ओ यानी जीरो मैट्रिक्स के बराबर है। A प्लस ए अल्फा करेंगे तो देखिए ए की वैल्यू कितनी है आपके पास में, जो भी है लिख लीजिए, cos alpha into sine alpha minus का साइन अल्फा, ठीक है, कोस अल्फा लिख लिया हमने। प्लस में क्या कर दीजिए, इसका ट्रांसपोज करेंगे तो आपके पास में जो मैट्रिक्स आएगी क्या आएगी, कोस अल्फा माइनस का साइन अल्फा, ठीक है, साइन अल्फा इंटू ये क्या है आपका कोस अल्फा, ठीक है। ऐड करेंगे, कोस इंटू कोस कितना आ जाएगा, टू कोस अल्फा, ठीक है, sine alpha minus cos alpha कितना हो जाएगा, जीरो। ये भी क्या आ जाएगा, साइन इंटू साइन अल्फा, ये माइनस का साइन अल्फा प्लस का कोस अल्फा क्या हो जाएगा, जीरो। कोस अल्फा प्लस में कोस अल्फा कितना हो जाएगा, टू कोस अल्फा, ठीक है। सामने क्या रखा हुआ है आपका ओ मैट्रिक्स, ओ का मतलब है जीरो मैट्रिक्स। जीरो मैट्रिक्स वो होती है जिसमें सारे एलिमेंट क्या हो, जीरो। ये जीरो नहीं है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ये क्या है आपका जीरो मैट्रिक्स है, ओके। तो इसका मतलब ये तो चलो जीरो जीरो के इक्वल है, ठीक है। ये किसके वैल्यू, ये वैल्यू किसके बराबर आएगी, जीरो के, तो यानी टू कोस अल्फा कितना आ जाएगा आपके पास में, जीरो आएगा। टू कोस अल्फा कितना आएगा आपके पास में, जीरो आएगा। और यहाँ से कोस अल्फा का वैल्यू भी कितना आ जाएगा आपके पास में, जीरो, टू उधर जाके जीरो हो जाएगा, ठीक है। कोस अल्फा जीरो कब होता है, कब होता है दोस्तों, नाइन्टी पे होता है, ठीक है, नाइन्टी डिग्री पे होता है या पाई बाय टू रेडियन पे होता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या आ जाएगा आपके पास में, पाई बाय टू, इसका क्या आ जाएगा, करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। उम्मीद है ये समझ आ गया। अब देखिए नेक्स्ट, अब देखिए नेक्स्ट में क्या कहा है इसने, क्वेश्चन नंबर 29 देखिए क्या कहा इसने, a square matrix can always be expressed as. एक स्क्वायर मैट्रिक्स को आप हमेशा कैसे लिख सकते हैं दोस्तों, मैंने बताया था आपको sum of symmetric and skew symmetric matrix में लिख सकते हैं, तो ये आपको क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट बढ़िए आगे क्वेश्चन नंबर 30, क्वेश्चन नंबर 30 में इसने क्या कहा है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन जो है आपका क्या आ जाएगा, जो फर्स्ट ऑप्शन है वो इसका क्या आ जाएगा, करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। थर्टी क्वेश्चन नंबर देखिए, the diagonal element of skew symmetric matrix क्या होते हैं, हमेशा ही मैंने जब आपको बेसिक करवा रहा था तब बताया था स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के डायगोनल एलिमेंट क्या होते हैं, जीरो होते हैं, याद रखना है। डायरेक्टली इसका क्या कर देंगे आप, लगा देंगे, ठीक है। आगे चलिए क्या कहा है इसने, थर्टी फर्स्ट जो क्वेश्चन है, थर्टी फर्स्ट में ये क्या कह रहा है, इसने एक मैट्रिक्स दी है आपको। मैट्रिक्स को जब आप देखोगे इसका ट्रांसपोज करोगे, मैट्रिक्स आपको जो भी दे रखी है इसने, इसका आप ट्रांसपोज करोगे तो क्या आ जाएगा, सेम यही मैट्रिक्स आएगी। और जब ऐसा होता है कि एक मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करने पे सेम वही मैट्रिक्स आ रही है तो वो मैट्रिक्स आपकी होती है सिमेट्रिक मैट्रिक्स। और अगर वो नेगेटिव के इक्वल आती तो क्या होता, वो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता। उम्मीद है ये आपको समझ आ गया होगा। अब इसका लास्ट क्वेश्चन बचता है दोस्तों, कौन सा, थर्टी सेकेंड जो क्वेश्चन है वो देखिए क्या है। इसने कहा for a square matrix given that A A dash is equals to I then A is. देखो दोस्तों ये क्वेश्चन आपका प्लस टू से थोड़ा सा बाहर चला जाता है, class 12 के स्कोप से थोड़ा सा बाहर का है, या कोई कुछ एक बुकें दे देती है इस टाइप का। अगर ऐसा होता है कि एक मैट्रिक्स को आप उसके ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करते हो और वो किसके बराबर आ जाए, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के बराबर आ जाए, इसका मतलब ये है कि वो जो मैट्रिक्स है वो कैसी मैट्रिक्स है, ऑर्थोगोनल टाइप है। आप याद रखिएगा क्या कि ए और ए डैश की मल्टीप्लाई करें आप, मैट्रिक्स मल्टीप्लाई करें और वो किसके बराबर आ जाए, आई यानी आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल आ जाए, तो वो होती है आपकी ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। समझ आ गया ये दोस्तों। चलो शुक्रिया है दोस्तों वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद। आ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी और किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं वो भी आप कमेंट कर दीजिएगा, हम जल्द से जल्द आपको वो भी प्रोवाइड कर देंगे। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।